Hello student, welcome to back my YouTube channel dk Life Study में आपका स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड, आज हम लोग 12th class का हिस्ट्री का देख सकते हैं Gandhi युग से संबंधित क्वेश्चन लेकर आए हैं जो आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए वीडियो को लाइक करके शेयर कर दे फ्रेंड। हम हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि पल पल की अपडेट यहाँ से मिलती रहेगी। तो चलिए आज हम लोग Gandhi युग से संबंधित प्रश्न लगे लाए हैं। देख सकते हैं जो महात्मा गांधी हैं, महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। कब हुआ था? 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। और इनके पिताजी का क्या नाम था? तो पिता का नाम था करमचंद गांधी। महात्मा गांधी का पिता का नाम करमचंद गांधी था। और माता का क्या नाम था? देख सकते हैं माता का नाम था पुतलीबाई। क्या नाम था? पुतलीबाई। Gandhi जी देख सकते हैं यहाँ पे Gandhi जी, Gandhi जी का पत्नी का क्या नाम था? तो Gandhi जी के पत्नी का नाम कस्तूरबा गांधी था, कस्तूरबा गांधी था। और देख सकते हैं Gandhi जी का पांच पुत्र था। कौन कौन? पांच पुत्र था। यहाँ पे देख सकते हैं Gandhi जी का हीरालाल, मनीलाल और रामदास और देवदास, देख सकते हैं यहाँ पे। और Gandhi जी की मृत्यु की बात की जाए तो देख सकते हैं मृत्यु 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी जी की मृत्यु हुई थी। तो चलिए उनका शुरुआती देखते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं अठारह सौ उनहत्तर की बात की जाए तो Gandhi जी अठारह सौ उनहत्तर में जन्म लिए थे, जो देख सकते हैं जन्म हुआ था 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर, जो गुजरात में स्थित है। कहाँ? गुजरात में स्थित है। बात की जाए अठारह सौ छिहत्तर की तो अठारह सौ छिहत्तर में प्राइमरी स्कूल में अध्ययन थे, प्राइमरी स्कूल में शिक्षा ग्रहण किए थे। तो उन्हें कस्तूरबा गांधी से सगाई हुई थी। किनसे? कस्तूरबा गांधी से सगाई हुई थी। और देख सकते हैं अठारह सौ इक्यासी की बात की जाए तो राजकोट हाई स्कूल से अध्ययन किए थे। कब? राजकोट हाई स्कूल से अध्ययन किए थे अठारह सौ इक्यासी में। बात की जाए अठारह सौ तिरासी की तो अठारह सौ तिरासी में महात्मा गांधी जी की उम्र तेरह बरस थी। मात्र तेरह बरस की उम्र में कस्तूरबा गांधी से विवाह हुआ था। किनसे? कस्तूरबा गांधी से विवाह हुआ था तेरह बरस की आयु में। बात की जाए अठारह सौ पचासी, तिरसठ बरस की आयु में पिता का निर्धन हो गया था। देख सकते हैं अठारह सौ पचासी में तिरसठ बरस की आयु में उनके पिताजी का निधन हो गया था। उसके बाद देख सकते हैं अठारह सौ सतासी की बात की जाए तो मैट्रिक पास देख सकते हैं भगवान नगर एवं देख सकते हैं रामल दास कॉलेज में प्रवेश किए, फिर एक सत्र के बाद कॉलेज छोड़ दिए। बात की जाए यहाँ पे अठारह सौ अट्ठासी का प्रथम पुत्र का जन्म हुआ था। महात्मा गांधी जी का प्रथम पुत्र का जन्म अठारह सौ अट्ठासी में हुआ था। उसके बाद देख सकते हैं महात्मा गांधी जी देख सकते हैं वकालत पढ़ने के लिए इंग्लैंड गए थे। कब गए थे? वकालत पढ़ने के लिए इंग्लैंड रवाना हुए थे और अठारह सौ इक्यानवे में वकालत की पढ़ाई पूरी कर देश लौटे थे। देख सकते हैं देश लौटने के बाद देख सकते हैं अठारह सौ इक्यानवे में वकालत की पढ़ाई कर देश लौटे थे। देश लौटने के बाद माता पुतलीबाई का निर्धन हो गया। जब बम्बई तथा राजकोट की वकालत की, फिर उसके बाद देख सकते हैं माता पुतलीबाई के निर्धन के बाद महात्मा गांधी जी ने बम्बई तथा राजकोट में वकालत किए थे। उसके बाद बात की जाए अठारह सौ तिरानवे की, तो देख सकते हैं अठारह सौ तिरानवे भारतीय मुस्लिम द्वारा एक बसराय की संधि की मांग पर केस लड़ने दक्षिण अफ्रीका के देख सकते हैं ट्रांसवाल की राजधानी देख सकते हैं प्री प्रिटोरिया पहुंचे। देख सकते हैं अठारह सौ तिरानवे में फिर से दक्षिण अफ्रीका लौटे थे, एक केस लड़ने के लिए पहुंचे। वह वहां सभी प्रकार के रंगभेद का सामना करना पड़ा। देख सकते हैं अठारह सौ चौरानवे की बात की जाए, रंगभेद का सामना करने वहीं रहकर समाज कार्य के लिए वकालत करने का फैसला किए थे। कौन किए थे? महात्मा गांधी। बात की जाए अठारह सौ छियानवे की, तो अठारह सौ छियानवे में छः महीना के लिए भारत लौटे तथा पत्नी दो पुत्र को देख सकते हैं दो पुत्र को लेकर लौट गए। बात की जाए अठारह सौ निन्यानवे ब्रिटिश सेना के लिए देख सकते हैं युद्ध में भारतीय एम्बुलेंस सेवा तैयार किए थे अठारह सौ निन्यानवे में। तो चलिए देख सकते हैं कि गांधी जी अफ्रीका गए थे, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका गए थे अठारह सौ तिरानवे में। कब गए थे? अठारह सौ तिरानवे में। गांधी जी का पहला सत्याग्रह आंदोलन था उन्नीस सौ छह में। देख सकते हैं उन्नीस सौ छह में गांधी जी का पहला सत्याग्रह आंदोलन। और गांधी जी की पहली बार जेल उन्नीस सौ आठ में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ आठ में। गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से लौटे थे उन्नीस सौ पंद्रह में। कब लौटे थे? उन्नीस सौ पंद्रह में लौटे थे। और साबरमती आश्रम की स्थापना किए थे उन्नीस सौ सोलह में। कब? उन्नीस सौ पंद्रह में दक्षिण अफ्रीका से लौटे थे और उन्नीस सौ सोलह में साबरमती आश्रम की स्थापना किए थे। बात की जाए यहाँ पे देख सकते हैं चंपारण सत्याग्रह का, तो इनके द्वारा पहला सत्याग्रह चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ सत्रह में चलाया गया था। अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन, अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन उन्नीस सौ अठारह में चलाए थे। कब? उन्नीस सौ अठारह में। खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस में। खिलाफत आंदोलन कब चलाए थे? उन्नीस सौ उन्नीस। और असहयोग आंदोलन कब चलाए थे? तो असहयोग आंदोलन चलाए थे, देख सकते हैं असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बीस में चलाए थे। बात की जाए असहयोग आंदोलन वापस कब लिए थे, तो असहयोग आंदोलन वापस लिए थे उन्नीस सौ बाईस में।
कांग्रेस की अध्यक्षता कब हुई थी? तो कांग्रेस की अध्यक्षता 1924 में हुआ था। दांडी यात्रा देख सकते हैं, यहाँ पे दांडी यात्रा की बात की जाए तो दांडी यात्रा 1930 में आरंभ किए थे और सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में, देख सकते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में। यहाँ पे गांधी इरविन समझौता हुआ था 1931 में, गांधी इरविन समझौता हुआ था 1931 में। और बात की जाए देख सकते हैं द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931 में हुआ था। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? 1931 में। पूना समझौता की बात की जाए तो पूना समझौता हुआ था, देख सकते हैं पूना समझौता 1932 में हुआ था। और हरिजन संघ की स्थापना भी 1932 में हुआ था। कब हुआ था? 1932 में। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ था और गांधी जी की मृत्यु हुआ था, देख सकते हैं 1948 में। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि पल पल की अपडेट यहाँ से मिलती रहेगी। तो चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।